ठोकरें खाता हूं पर शान से चलता हूं, ठोकरें खाता हूं पर शान से चलता हूं, मैं खुले आसमान के नीचे सीना तान के चलता हूं। मुश्किलें तो आएगी जिंदगी में मुझे पता है, मुश्किलें तो आएगी जिंदगी में मुझे पता है, आने दो आने दो, उठूंगा गिरूंगा फिर उठूंगा और आखिर में जीत ही जाऊंगा, ये मैं ठान के चलता हूं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है दोस्तों Mukesh mahendra education चैनल पर, और आप सभी दोस्तों का तहे दिल से स्वागत है हमारे आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज मैं जो वीडियो बना रहा हूं ये आपके political science पर बना रहा हूं, और इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैंने अपना पूरी जितनी भी जो ऊर्जा है वो आपके प्रमुख पेपर में खो दी है। ठीक है, यानी कहने का मतलब यह है कि दोस्तों मैंने आपके लिए यानी 60 प्रश्न तैयार किए हैं political science के, राजनीतिक विज्ञान के मैंने 60 प्रश्न तैयार किए हैं और बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं। बिल्कुल दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपके 30 नंबर पक्के हो जाएंगे। जो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है वो सभी इस वीडियो के अंदर कवर कर लेंगे। 60 प्लस प्रश्न रहने वाले हैं तो 60 प्रश्न आपको अच्छे से याद करने हैं। ठीक है दोस्तों, मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं तो आपके लिए फर्ज बनता है चैनल को सब्सक्राइब करना, तो इसीलिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लाल लाल अक्षरों के अंदर नीचे लिख रखा है भी ना दबा देना और कुछ नहीं करना है। ठीक है, पास में घंटी यानी बेल आइकन लगी है उसे प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाली वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो आप सबको समय समय पर मिलता रहे। ठीक है, तो दोस्तों आज मैं राजनीतिक विज्ञान के 60 प्लस प्रश्न लेकर आया हूं। ठीक है, पहले मैंने कॉपी के अंदर लिखे हैं और लिखने के बाद दोस्तों मैं प्रमुख जैसे मैंने पीडीएफ बनाई है तो अभी आपको जो है वो देखने को मिलेंगे प्रमुख 60 क्वेश्चन। और मुझे ये बता देना कि भाई कौन कौन तैयार है सात साठ क्वेश्चन को याद करने के लिए। अगर दोस्तों 60 प्रश्न आपने याद कर लिए तो आपके अति लघुत्तरात्मक प्रश्न एक भी गलत नहीं होगा, एक प्रश्न भी गलत नहीं होगा दोस्तों अगर 60 प्रश्न आपने याद कर लिए हैं, और 30 नंबर आपकी मुट्ठी में हो जाएंगे दोस्तों। हाँ बिल्कुल दोस्तों 30 नंबर आपके मुट्ठी में हो जाएंगे अगर आप मेरे द्वारा बताए गए इन क्वेश्चन को अच्छे से याद करते हैं तो। ठीक है, तो दोस्तों देरी किस बात की है, मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं। इससे पहले दोस्तों ये वीडियो आपके लिए यानी कि वरदान साबित होने वाला है, तो अपने अपने दोस्तों के बीच दोस्तों एक बार तो शेयर कर दीजिएगा, एक बार इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। मुझे भी बहुत मेहनत लगी है इन प्रमुख क्वेश्चनों को उतारने में। ठीक है, तो सभी प्यारे दोस्त एक बार सभी क्लास को शेयर कर दीजिएगा, दबा के शेयर करना है। ठीक है, तो चलते हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर।
तो दोस्तों आ गए हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको दिखाई दे रहे हैं ये प्रमुख क्वेश्चन। राजनीतिक विज्ञान के 30 नंबर पक्के हैं दोस्तों, अगर आप इन 60 क्वेश्चन को अच्छे से याद कर लेते हैं तो। चलो यहाँ पर पहला क्वेश्चन दे रखा है कि शॉक थेरेपी किस वर्ष में अपनाई गई थी? तो 1990 में दोस्तों शॉक थेरेपी अपनाई गई थी, यानी इसका यहाँ ध्यान रखना 1990 हो जाएगा। शॉक थेरेपी किस वर्ष में अपनाई गई थी? तो 1990 में। दूसरा क्वेश्चन है कि वैश्विक संपदा या मानवता की साझी विरासत में क्या सम्मिलित हैं? तो वायुमंडल, समुद्री सतह, बाहरी अंतरिक्ष, ये जो है वैश्विक संपदा या मानवता की साझी विरासत में प्रमुख सम्मिलित हैं। तीसरा क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि चिपको आंदोलन की शुरुआत किस राज्य से हुई है? तो चिपको आंदोलन की जो शुरुआत है दोस्तों वो उत्तराखंड राज्य से हुई है। ठीक है, ध्यान रखना दोस्तों, चिपको आंदोलन की शुरुआत उत्तराखंड राज्य से हुई है। चिपको आंदोलन का शाब्दिक अर्थ होता है चिपकना। ठीक है, पेड़ के चिपक गए थे। कब हुई थी शुरुआत? उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी उत्तराखंड। ठीक है, इसके बाद दोस्तों चौथा क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के जो प्रथम महासचिव थे वो थे ट्राइगवली। ट्राइगवली दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव थे, बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। पांचवा क्वेश्चन है कि स्वतंत्र पार्टी के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। स्वतंत्र पार्टी के प्रथम शिक्षा मंत्री थे मौलाना अब्दुल कलाम। मौलाना अब्दुल कलाम ये स्वतंत्र पार्टी के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। छठा रिक्त स्थान की पूर्ति करनी, जिसमें पूछा है कि भारत में संसदीय शासन पर आधारित खालिस्तान लोकतंत्र को अपनाया है। तो प्रतिनिधित्व मूलक जो है लोकतंत्र है, इसको अपनाया है भारतीय संसदीय शासन पर आधारित। ठीक है, ये भारत में संसदीय शासन पर आधारित है, जो कि प्रतिनिधित्व लोकतंत्र को हमने अपनाया है। नामदेव ढसाल खालिस्तान भाषा के प्रसिद्ध कवि थे। तो नामदेव ढसाल दोस्तों मराठी भाषा के प्रसिद्ध कवि थे, ध्यान रखना। तीसरा पूछा है कि मंडल आयोग को उनके अध्यक्ष खालिस्तान के नाम पर मंडल कमीशन कहा जाता है? तो मंडल आयोग को उनके अध्यक्ष जैसे बीपी मंडल के नाम पर इन्हें मंडल कमीशन कहा जाता है। इसके अलावा सातवां है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो गुट निरपेक्ष आंदोलन के जो प्रणेता थे वो थे जोसेफ ब्रोज टीटो। इसके बाद अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि सार्क का पूरा नाम लिखिए। सार्क बताइएगा, South Asia Association for Regional Cooperation, यह सार्क का पूरा नाम है। हिंदी में कहे तो दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, यह सार्क का पूरा नाम है। ठीक है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ। इसके अलावा अगला नवा क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि राजीव गांधी की मृत्यु के बाद कांग्रेस पार्टी ने किन्हें अपना प्रधानमंत्री चुना? तो जब राजीव गांधी की मृत्यु होती है तो कांग्रेस पार्टी किन्हें अपना प्रधानमंत्री चुनती है? तो नरसिम्हा राव को।
अगला है दसवां क्वेश्चन की 2019 का अठारहवें सम्मेलन किस देश में हुआ था? तो दोस्तों अजरबैजान देश के बाकू शहर में हुआ था अठारहवां सम्मेलन गुट निरपेक्ष आंदोलन का। ठीक है, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं थोड़ा जल्दी बता रहा हूं क्योंकि 60 क्वेश्चन है, टाइम लगेगा इसमें। चलो हम अगले ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है आपके सामने कि व्लादिमीर लेनिन किस पार्टी के संस्थापक थे? तो व्लादिमीर लेनिन जो है ये बोल्शेविक कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक थे। याद कर लेना, व्लादिमीर लेनिन किस पार्टी के संस्थापक थे? तो बोल्शेविक कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक थे। जो भी दोस्त इस वीडियो को याद कर लेते हैं 60 प्रश्नों को, उसके 30 नंबर पक्के हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है बारहवां की कवि द्वारा सूरजमुखी आशीषों वाला फकीर शब्द किनके लिए प्रयुक्त किया गया है? और ये बोर्ड परीक्षा 2022 के अंदर पूछा गया प्रश्न है। बोर्ड परीक्षा 2022 में पूछा गया था दोस्तों कि कवि द्वारा सूरजमुखी आशीषों वाला फकीर शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के लिए प्रयुक्त किया गया है। इसके अलावा तेरहवां क्वेश्चन है कि बामसेफ का पूरा नाम लिखिए। बामसेफ, तो इसका पूरा नाम है पिछड़ा और अल्पसंख्यक समुदाय कर्मचारी महासंघ, backward and minority communities employees federation. English में इसका ये नाम है और हिंदी में ये नाम है। चलो जो याद कर सकते हैं आप, बामसेफ का backward and minority communities employees federation, पिछड़ा और अल्पसंख्यक समुदाय कर्मचारी महासंघ, यह बामसेफ का पूरा नाम है दोस्तों। चौदहवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि मिल्कमैन ऑफ इंडिया के नाम से कौन मशहूर हैं? तो मिल्कमैन ऑफ इंडिया के नाम से वर्गीज कुरियन जो है ये मशहूर हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दक्षेस का प्रथम सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? दक्षेस का प्रथम सम्मेलन तो ये बांग्लादेश में आयोजित हुआ था दोस्तों, ठीक है। दक्षेस का प्रथम सम्मेलन बांग्लादेश के ढाका में। सोलहवां क्वेश्चन है ताशकंद समझौता का संबंध किससे है? तो ये भारत और पाकिस्तान से है दोस्तों ताशकंद समझौता का संबंध। और ताशकंद समझौता कब हुआ था? यहाँ पर 1965 लिख रखा है, तो 1965 है या 1966 है बता देना कमेंट में। 1966 होना चाहिए मेरे हिसाब से ताशकंद समझौता, ठीक है, तो 1966 होना चाहिए मेरे हिसाब से, देख लेना। और सत्रहवां क्वेश्चन है कि मॉन्ट्रियल समझौ प्रोटोकॉल समझौता कब हुआ? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल समझौता तो यह हुआ था उन्नीस सौ सत्तासी में दोस्तों। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल समझौता उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ। अठारहवां क्वेश्चन है कि भारत ने शुरुआती दौर में विकास की जो नीति अपनाई उसमें शामिल नहीं था वे हैं, तो उदारीकरण जो है दोस्तों ये शामिल नहीं था, ठीक है। इसके अलावा उन्नीसवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि गोलपीठ की मराठी कविता के लेखक कौन है? तो नामदेव ढसाल जो है ये दोस्तों ये मराठी भाषा के कवि थे। गोलपीठ के मराठी, मराठी कविता के लेखक थे नामदेव ढसाल। बीसवां क्वेश्चन है देसी राज्यों में से कौन सा यथावत समझौता का पक्षधर था? तो हैदराबाद। चलो हम इक्कीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इक्कीसवां क्वेश्चन है आपके सामने, कौन सा दल राष्ट्रीय राजनेता राजनीतिक दल है? कौन सा दल राष्ट्रीय राजनीतिक दल है? तो Bharatiya communist party, Bharatiya Janata party, Indian National Congress, ये जो है प्रमुख दल राष्ट्रीय राजनीतिक दल हैं, ठीक है।
इसके अलावा बाईसवां क्वेश्चन है कि प्रमुख खालिस्तान पूछा है तो भरना है में कि दशक में पर्यावरण के मसले ने जोर दिया, यानी 1960 के दशक ने दोस्तों पर्यावरण के मसले ने जो है वो जोर पकड़ा, ठीक है, यानी जोर पकड़ा था 1960 के दशक ने। पहले गुटनिरपेक्ष सम्मेलन में कितने सदस्य देश में शामिल हुए? तो 25 सदस्य हुए थे दोस्तों, 25। दूसरे विश्व युद्ध के बाद खालिस्तान महाशक्ति के रूप में उभरी, तो दूसरा जब विश्व युद्ध हुआ उन्नीस सौ उनचालीस से 1945, तो कौन सी महाशक्ति जो है वो शक्तिशाली महाशक्ति के रूप में उभर कर सामने आई? तो पूंजीवादी समाजवादी मॉडल, यानी दूसरे विश्व युद्ध के बाद दो, दो महाशक्तियां थी, एक तो पूंजीवादी और एक समाजवादी। पूंजीवादी अमेरिका थी और समाजवादी सोवियत संघ थी। ये दोनों महाशक्तियां जो है वो उभर कर सामने आती है। बीकेयू पश्चिमी उत्तर प्रदेश और हरियाणा के किसानों का प्रमुख संगठन था। बीकेयू यानी भारतीय किसान यूनियन, भारतीय किसान यूनियन जो है यह पश्चिमी उत्तर प्रदेश और हरियाणा के किसानों का संगठन था, कई बार पूछा है। उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में खालिस्तान पार्टी की हार हुई, यानी कांग्रेस पार्टी की हार हुई थी उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में। अगला देखिएगा तेईसवां क्वेश्चन है कि उपनिवेश, उपनिवेशों ने किस दशक के उत्तरार्ध से आजाद होना शुरू किया? तो 1940 के दशक में, दशक से। चौबीसवां है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया को कितने भागों में बांटा गया था? तो दो भागों में बांटा गया था, एक तरफ भारत था और एक तरफ पाकिस्तान। अगला पच्चीसवां क्वेश्चन है कि दल पैंथर्स का मुख्य लक्ष्य क्या था? दलित पैंथर्स का मुख्य उद्देश्य क्या था बताइएगा। लक्ष्य तो दलितों के अधिकारों के लिए आवाज उठाना और जाति आधारित असमानता व अन्याय का विरोध करना, यह दलित पैंथर्स का मुख्य लक्ष्य था। छब्बीसवां क्वेश्चन है कि 2005 के जून में किस समूह के देशों की बैठक हुई? तो ग्रुप आठ की बैठक हुई दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। सत्ताईसवां है सरदार सरोवर परियोजना कब व कहां प्रारंभ हुई? तो सरदार सरोवर परियोजना 1980 के दशाब्दियों, शताब्दियों, दशाब्दियों के प्रारंभ में नर्मदा घाटी में प्रारंभ की गई थी, ठीक है। इसके अलावा मंडल आयोग की क्या सिफारिशें थी? तो मंडल आयोग या अन्य पिछड़ी जातियों के लिए केंद्रीय सरकार एवं इसके अधीनस्थ समस्त उपक्रमों के रिक्त होने वाले पदों के आरक्षण की सिफारिशें की थी। ये मंडल आयोग की प्रमुख सिफारिशें थी, ठीक है। यानी इसी में ओबीसी को 27% आरक्षण की बात भी कही गई थी। तो ये 28 क्वेश्चन हो गए। फिर हम देखते हैं उनतीसवें क्वेश्चन। आपके सामने उनतीसवां क्वेश्चन है कि योजना आयोग क्या है। एक हमने देखा था नीति आयोग और एक है योजना आयोग क्या है। योजना आयोग 1950 में भारत सरकार के द्वारा एक प्रस्ताव के माध्यम से गठित एक सलाहकार संस्था थी, ठीक है। योजना आयोग, योजना आयोग 1950 में भारत सरकार के द्वारा एक प्रस्ताव के माध्यम से गठित सलाहकार संस्था थी, ठीक है। योजना आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते थे, लेकिन इसके स्थान पर एक नया आयोग लाया गया, वो है नीति आयोग। और नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को होती है और इसके अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। नई आर्थिक नीति किसने शुरू की? तो लेनिन ने नई आर्थिक नीति शुरू की थी, ठीक है।
इसके अलावा इकतीसवां क्वेश्चन है कि भारत नेपाल के मध्य संशोधित दोहरा दोहरा रोपण परिवार समझौता कब हुआ? तो यह हुआ था 2011 में। बत्तीसवां क्वेश्चन है कि क्योटो प्रोटोकॉल किस देश में हुआ? तो जापान में क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था, ठीक है। तैतीसवां क्वेश्चन है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो आचार्य नरेंद्र देव ने कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना की थी, ठीक है। सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना आचार्य नरेंद्र देव ने की थी। मेघालय का निर्माण कब हुआ? तो मेघालय का निर्माण 1972 में, उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। 1960 में गुजरात और महाराष्ट्र का होता है, ठीक है नहीं। इसी प्रकार से पैंतीसवां है कि मंडल आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो बीपी मंडल। रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। प्रश्न पूछे हैं कि भारत ने खालिस्तान में क्योटो प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए। 2002 में भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए। दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति से ही शीत युद्ध की शुरुआत हुई थी। चिपको आंदोलन में महिलाओं ने सक्रिय भूमिका निभाई थी। खालिस्तान मोर्चे की सरकार ने खालिस्तान आयोग की सिफारिशों को लागू करने का फैसला किया। तो राष्ट्रीय मोर्चे सरकार ने मंडल आयोग की सिफारिशों को लागू करने का फैसला किया, ठीक है। ये रिक्त स्थान की पूर्ति करना है, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वामपंथी विचारधारा क्या है? तो यह विचारधारा निर्धन एवं पिछड़े सामाजिक समूह की तरफदारी करती है, इनको लाभ पहुंचाने वाली सरकारी नीतियों का समर्थन करती है ये, ठीक है। वामपंथी विचारधारा, एक तो है वामपंथी विचारधारा, एक दक्षिणपंथी विचारधारा, दोनों इंपॉर्टेंट है, अंतर भी पूछा जा सकता है। आगे देखते हैं अड़तीसवां क्वेश्चन। अड़तीसवां क्वेश्चन है कि चिपको आंदोलन का सबसे अनूठा पहलू क्या था? तो आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी यह चिपको आंदोलन का महत्वपूर्ण जो है अनूठा पहलू था। उनचालीसवां है कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना में किसके नेतृत्व में योजना बनाई गई? तो पीसी महालेनोबिस। अगला है कि ये किसने कहा कि लेनिनवाद साम्राज्यवाद के युग युग का और श्रमजीवी क्रांति का मार्क्सवाद है? तो ये स्टालिन ने कहा था। इकतालीसवां है कि भारत भारत श्रीलंका समझौता का मुख्य प्रयोजन था तो सिंगेली व तमिलों के बीच सजातीय विषय समाप्त करना, ये प्रभु श्रीलंका और भारत समझौता का मुख्य प्रयोजन था। बयालीसवां है कि दिसंबर उन्नीस सौ बावन में भाषाई आधार पर गठित होने वाली प्रथम राज्य था। भाषा के आधार पर पहला राज्य कौन सा बना? तो आंध्र प्रदेश, ठीक है। तैयलीसवां है कि दलित पैंथर्स आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ? तो यह महाराष्ट्र से प्रारंभ हुआ था। चौवालीसवां है कि स्वतंत्र भारत की प्रथम स्वास्थ्य मंत्री कौन थी? तो राजकुमारी अमृत कौर। राजकुमारी अमृत कौर यह स्वतंत्र भारत की प्रथम स्वास्थ्य मंत्री थी।
पैंतालीसवां क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय का प्रधान कहलाता है तो महासचिव कहलाता है संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय का प्रधान। वर्ष 2002 में किस राज्य का निर्माण हुआ? तो झारखंड का निर्माण हुआ था दोस्तों। रज्जाकार क्या थे? तो ये अर्धसैनिक बल थे दोस्तों, रज्जाकार अर्धसैनिक बल। चलो अड़तालीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अड़तालीसवां क्वेश्चन जो पूछा गया है वो आप देख सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ का सबसे महत्वपूर्ण अंग जो होता था वो क्या था? सुरक्षा परिषद। उत्तरी देशों की मुख्य चिंता, जो उत्तरी देशों की जो मुख्य चिंता थी वो थी ओजोन परत में छेद और वैश्विक ताप वृद्धि को लेकर। ये खालिस्तान है, लाल लाल अक्षरों में लिख रखे हैं, भरने हैं आपको। सन 1999 में वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद उन्नीस सौ नवासी की तुलना में कहीं नीचे था। 1980 के दशक में उत्तरार्ध में भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण के प्रयास हुए, ठीक है। मई उन्नीस सौ इक्यानवे में राजीव गांधी की हत्या कर दी गई थी। तो इस तरीके से प्रमुख खालिस्तान मैंने लिए पूछे जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट हैं। उनपचासवां क्वेश्चन है कि मार्क्सवादी के असाधारण, मार्क्सवादी, मार्क्सवाद के असाधारण सिद्धांतकार कौन थे? तो व्लादिमीर लेनिन, ये मार्क्सवाद के असाधारण सिद्धांतकार थे। सुरक्षा की खालिस्तान धारणा के खालिस्तान पक्ष हैं, तो सुरक्षा की अपारंपरिक धारणा के दो पक्ष हैं। अगला है कि राज्य पुनर्गठन के आधार पर भारत में कितने राज्य केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए? तो राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन में पारित किया गया था और इसमें कितने राज्य, तो चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे राज्य पुनर्गठन के आधार पर भारत में, ठीक है। बजट का क्या अर्थ है? तो बजट का अर्थ है सरकारी आय व्यय का वार्षिक विवरण बजट कहलाता है। प्रश्न आएगा बजट क्या है, तो यही लिखना है, बजट का अर्थ पूछे तो यही लिखना है कि सरकारी आय व्यय का वार्षिक बजट, ठीक है, विवरण बजट कहलाता है। नर्मदा बचाओ का आंदोलन का कहाँ से चला था नर्मदा बचाओ आंदोलन? तो गुजरात से चला था नर्मदा बचाओ आंदोलन, गुजरात में। मूलवासी का सवाल खालिस्तान संसाधन और खालिस्तान को एक साथ जोड़ देता है। तो मूलवासी जो लोग थे उनका सवाल पर्यावरण और राजनीतिक, पर्यावरण संसाधन और राजनीति को एक साथ जोड़ देता था। पचपनवा है कि मिसाइल गोर्बाचेव ने आर्थिक व राजनीतिक सुधार के लिए किन किन नीतियों को अपनाया? तो मिखाइल गोर्बाचेव ने दोस्तों पुनर्रचना, ठीक है, जिसे बोलते हैं पेरेस्ट्रोइका, खुलेपन या ग्लासनोस्त, ये प्रमुख दोस्तों सुधार को इन्होंने ये नीतियां प्रमुख अपनाई मिखाइल गोर्बाचेव ने आर्थिक और राजनीतिक सुधार के लिए। ये इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा कठिन लग रहा है प्रश्न, लेकिन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। चलो देखते हैं छप्पनवा क्वेश्चन।
छप्पनवा क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि आर्थिक उदारीकरण नीति का भारत में सूत्रपात कब हुआ? आर्थिक उदारीकरण नीति का भारत में सूत्रपात कब हुआ? तो 1980 के दशक में आर्थिक उदारीकरण नीति का भारत में सूत्रपात हुआ था। अगला सत्तावनवा क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि प्रांतीय दल किसे कहते हैं? तो प्रांतीय दल वे दल जिनका संगठन एवं प्रभाव क्षेत्र पर्याय केवल एक राज्य या प्रदेश तक सीमित होता था, उसे बोलते हैं प्रांतीय दल। अट्ठावनवा क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि दक्षिणपंथी विचारधारा क्या थी? एक मैंने वामपंथी विचारधारा के बारे में क्वेश्चन लिया था और यहाँ पर एक दक्षिणपंथी विचारधारा इंपॉर्टेंट है। तो दक्षिणपंथी विचारधारा खुली प्रतिस्पर्धा और बाजार मूलक अर्थव्यवस्था को प्रेरित करने वाली विचारधारा थी। उनसठवां क्वेश्चन है कि यूएसएसआर का पूरा नाम बताइएगा। यूएसएसआर, you से Union Union Soviet Socialist Republic, U से यूनियन, एस से सोवियत, एस से सोशलिस्ट, are से Republic, Union Soviet Socialist Republic इसका पूरा नाम है। हिंदी में कहे तो समाजवादी सोवियत गणराज्य, ये यूएसएसआर का पूरा नाम है। साठवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि रूसी संसद का नाम बताइए। तो रूसी संसद का नाम है ड्यूमा, रूसी संसद का नाम है ड्यूमा और रूसी मुद्रा का नाम है रूबल। ठीक है, रूसी मुद्रा का नाम रूबल है, रूसी संसद का नाम ड्यूमा है। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अमेरिका की मुद्रा का नाम डॉलर है, भारत की मुद्रा का नाम रुपया है। तो ये प्रमुख आपको ध्यान रखना है। तो इस तरीके से हमने 60 प्लस क्वेश्चन देखे दोस्तों। वीडियो कैसा लगा? I hope कि आपको अच्छा लगा होगा। और 60 प्लस क्वेश्चन जिसने याद कर लिए उसके 30 नंबर पक्के हैं। तो इन क्वेश्चन को अच्छे से याद कर लेना क्योंकि पूरी बुक में से बनाए हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर अपनी राय दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, thank you.